नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. भूख और अकाल ये दुनिया के बहुत हार्श रियलिटीज़ में से एक है। इतिहास में तो मिलता ही है, आज के युग में भी कोई खास सिचुएशन में परिवर्तन नहीं हुआ है। हम आज बात करेंगे, आज से ठीक 80 साल पहले की बंगाल के बारे में बात करेंगे, 1943 के बारे में बात करेंगे। वो, वो पीरियड है बंगाल के इतिहास में जहां बहुत कुछ हो रहा था, ना सिर्फ बंगाल में, पूरे हिंदुस्तान में हो रहा था। एक तरफ तो पूरे दुनिया में द्वितीय विश्व महायुद्ध चल रहा था, हिंदुस्तान में 1942 में महात्मा गांधी ने क्विट इंडिया का कॉल दिया था, जिसके चलते एक तरह से पूरे देश में राजनीतिक चर्निंग हो रही थी। और उसी के बीच में हिंदुस्तान के मॉडर्न इतिहास में शायद सबसे बड़ा और सबसे दर्दनाक अकाल, the great Indian famine, उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक आज से 80 साल पहले बंगाल में ये समस्या थी जिसमें लाखों लोग मारे गए। हमारे साथ बात करेंगे जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के प्रोफेसर, अ, इतिहासकार हैं प्रोफेसर Rakesh Batabyal. अ, राकेश जी, आपके, अ, हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए तो सबसे, अ, पहले आपसे धन्यवाद। राकेश जी की एक बहुत चर्चित किताब रही है, आज से बहुत साल पहले 2005 में सबसे पहले ये वाली किताब ये प्रकाशित हुई थी, communalism in Bengal from famine to Noakhali 1943 to 47। हम इस किताब के बारे में नहीं बात करेंगे, लेकिन इस किताब का जो एक चैप्टर है जो 1940s में बंगाल में जो सबसे बड़ी जो, जो ट्रेजिडीज थी उसके बारे में बिल्कुल चर्चा होगी। तो राकेश जी, सबसे पहले तो हम बात शुरू करते हैं कि great Indian great Bengal famine, आप उसको अपनी किताब में बंगाल को जब स्टडी करते हैं 1940s में, तो आप अकाल से नोआखाली तक पूरी तरह से एक जो famine टू कम्युनलिज्म का जो पूरा ट्रांजिशन पीरियड था उसी में इन्वॉल्व था। तो उस पीरियड में जो अकाल था बंगाल का, उसके बारे में लोग अलग-अलग तरीके से स्टडी किए हैं। आप उसको प्राइमरीली किस पर्सपेक्टिव से देखते हैं?
देखिए, मेरा जो परिप्रेक्ष्य रहा इस पूरे मामले पर, अ, अकाल, खासकर 43 के अकाल पर, वो ये रहा कि अकाल ने एक विशिष्ट पर-, पृष्ठभूमि दी बंगाल को, और उस पृष्ठभूमि में और म, पृष्ठभूमि से कई सारी राजनीतिक, अ, स-, अ, का मूवमेंट आ सकते थे।
जी। जी।
जो आया हद तक, अंत तक वो सांप्रदायिक दंगे।
जी।
तो मैंने कोशिश की, क्योंकि अर्थशास्त्रियों ने अकाल को एक तरफ से देखा है, इसके पहले इतिहासकारों ने उसको पुरानी अकालों से तुलना करके देखा है, आ, कुछ लोगों ने उसको, जैसे अब आर्टिस्ट ने अकाल के जो ह्यूमन ट्रेजिडीज़ हैं उसको आर्टिस्ट कलाकारों ने देखा है, बहुत अच्छे का, का, कलाकृतियाँ बनी हैं, बहुत अच्छे, इनफैक्ट बंगाल के सबसे अच्छे कलाकृतियों फिल्में बनी हैं।
जी। फ़िल्में बनी हैं, मृणाल सेन इनकी फेम, फेमस फ़िल्म अकालेर संधाने उसी के परिप्रेक्ष्य में हाँ।
मृणाल सेन उसको बाद में उन्होंने देखा। तो इस तरह से बहुत सारी एक तरह से परिप्रेक्ष्य में उन्होंने अकाल को देखा। मेरा जो परिप्रेक्ष्य जैसे आपने पूछा और जैसे मैंने कहा, वो था कि ये जो पूरी पृष्ठभूमि बनी चालीस तैतालीस से लेकर सैंतालीस तक, और जिसमें बंगाल एक त्रासदी से दूसरी त्रासदी तक गया, और इस इस दौरान इसकी जो सारी घटनाएं हैं, जिसके सारे जो एक्टर्स रहे हैं या जिस उसके जो पॉलिटिकल पार्टीज रही हैं, सारों ने किस तरह से इस दौरान अपने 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 आप को, अपने पार्टीज को, अपने संवाद को कैसे ढाला, जिसमें ये त्रासदी के बीच का जो एक तरह से बंगाल है, ये पूरी तरह से हमारे उभर के सामने आए। बंगाल त्रासदी का समय है बंगाल के लिए, ये परि ये जो पृष्ठभूमि है, और अकाल इसकी सबसे बड़ी पृष्ठभूमि है। उसमें जो सांप्रदायिक तनाव, उसके अलावा सांप्र जो कॉलोनियलिज्म है, साम्राज्यवादी, राष्ट्रवादी, सारी ताकतें इस, इस समय संलग्न है। लेकिन फाइनली विजय होती है तो आप एक साम्राज्यवादियों की अकाल के समय और सांप्रदायिक शक्तियों का उसके बाद।
थोड़ा सा पर्सनल बात करूँगा कि मैं जब बहुत छोटा था तो मेरे पिताजी जो अकाल के पीरियड में गुजरे थे, उनकी उनका जन्म करीब 1935 में जाके हुआ था, तो वो आठ, सात, आठ, नौ साल के थे।
सात आठ साल।
तो वो बताते थे जब भी हम लोग खाना खाते थे, थाली में अगर कुछ खाना रह गया तो वो बोलते थे हमारे अकाल के समय हम लोगों को चावल नसीब नहीं होता था, हम लोग चावल का पानी जिसको बंगला में माड़ बोला जाता है वो खा के हम लोग बड़े हुए हैं। तो इसलिए इसकी डिसरिस्पेक्ट मत करो, अन्न को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। सिचुएशन वहाँ तक कैसे पहुँची? क्या ये ब्रिटिश पॉलिसी ऑफ नेग्लेक्ट था? क्या ये एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस का कोलैप्स था? क्या वो पॉलिसीज़ डाइवर्ट हो रही थी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जापानी आ रहे हैं, उनका कारण था, मार्केट में होर्डिंग शुरू हो गई, क्या वजह थे या इन सब की एक खिचड़ी थी?
हाँ सही। इस इस मामले को खासकर अकाल के जो शॉर्ट शॉर्टेज ऑफ जो चावल का नहीं मिलना, अगर सामान्य शब्दों में कहें, उसके पी उस, उसको लेकर विद्वानों में बहुत सारी धारणाएँ हैं। मूलतः दो धारणाएँ हैं कि एक कि चावल सच में बाजार में नहीं थी, कम हो गई थी उसकी आ, और दूस प्रोडक्शन कम हो या जिस कारण से भी वो नहीं था।
प्रोडक्शन कम हो गया था,
दूसरी अवधारणा है कि था, चावल थी, ऐसी कोई बहुत भारी कमी नहीं हो गई थी, लेकिन लोगों के पास खरीदने का सामर्थ्य नहीं था या परचेजिंग पावर नहीं था, जिसको अमर्त्य सेन जैसे विद्वान इसी मत पर आते हैं।
परचेजिंग पावर नहीं,
और उन्होंने दिखाया भी है कि इतनी बड़ी क्राइसिस, इतनी बड़ी शॉर्टेज नहीं थी जितना हम सोचते हैं। इन दोनों ध्रुवों के बीच जो परिस्थिति थी वो लोगों के हाथ में चावल नहीं थी, जिसके कारण वो मरे खासकर। आ, जैसे आपने जो प्रश्न किया कि सारा ये ये परिस्थिति आई कैसे, और मैंने शायद किताब में वही दिखाने की कोशिश की है कि दोनों ध्रुवी जो दोनों जो ध्रुव हैं कि चावल नहीं है, या दूसरा ध्रुव कहता है कि चावल है, उतनी कमी नहीं है, लेकिन लोगों के पास खरीदने का सामर्थ्य नहीं है। इन दोनों के बीच यथार्थ इन दोनों के बीच में कहीं पर है। और उसमें ये पूरा जो संदर्भ है द्वितीय विश्व युद्ध का, जब इस पूरे इलाके में खासकर बंगाल का जो चावल उपजाने वाला इलाका है या तटीय इलाका है, वहाँ देखिए कि नाव करीब मैं, मैं मुझे जैसे फाइलों से या जैसे भी पता चल रहा है कि करीब 60 से 70 हजार नाव, जिसमें 10 आदमी कम से कम आवाजाही कर सकते थे, बयालीस में चूंकि जापानीज आ जाएंगे इस डर से अंग्रेजों ने करीब 60 से 70 हजार नाव जो रिकॉर्ड में है, इससे छोटे और भी जल गए होंगे, खत्म कर दिए। उसके बाद बयालीस में एक बहुत बड़ा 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 तूफान आया मिदनापुर इस इलाके में, खासकर चौबीस परगना के इलाके में। उसके बाद इस पूरे इलाके से उतना ज़्यादा तो नहीं, लेकिन फिर भी करीब ढाई लाख के आसपास नोआखाली बरिशाल पूरा जो इलाका है वहाँ से लोग से, सेना में रिक्रूट होकर चले गए, ले जाया गया। ये सारी मिला जुला के, और उसके बाद जब जापानीज़ आगमन का जो अंदेशा हुआ कि जापानीज़ आ जाएंगे, तो संचार के और और बहुत सारे माध्यम नष्ट नष्ट कर दिए गए। कुल मिलाकर जो परिस्थिति बनी कि इस समय बंगाल को एक तरह से, जहाँ पर कलकत्ता जो था वो प्रोडक्शन का सबसे बड़ा सेंटर था, वॉर के सारे प्रोडक्शन वहाँ हो रहे थे, बोरा बोरा बनने से लेकर कपड़े तक, आर्मी, इच्छापुर राइफल फैक्ट्री सब वहीं बन रहा था। और उनके जो श्रमिकों के लिए गारंटीड सब जो बड़े बड़े उद्योग उद्योग धंधे थे, बिरलाज और सब सारे जो थे, उन सब में श्रमिकों को एक तरह से खादान जमा कराया गया। तो कलकत्ता एक तरह से जमा जमाखोरी का जगह बन गया। और दूसरे जगह से जो डिस्ट्रिक्ट से बरिशाल हो या मेदिनीपुर हो, जो भी डिस्ट्रिक्ट से चावल जो है, खासकर चावल, वो कलकत्ता चला आया।
आने लगा।
और इसमें इस, इसको इसको फैसिलिटेट करने के लिए ब्रिटिश पॉलिसीज आ गई कि यही करना है। और ये एक धारणा बना दी गई, मिथक बना दिया गया कि चावल शॉर्टेज जो है वो इस कारण से है कि लोगों ने अपने घरों में चावल बांध रखे हैं, चावल छुपा रखा है। ये एक धारणा फैला दी गई, इनको जबरदस्ती किया गया।
ये एक भ्रम फैल गया।
और ऊपर से गवर्नर जनरल ने किया, लिनलिथगो गवर्नर जनरल थे, वहां से ये ऑर्डर आ रहा है कि और कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये चावल छुपाया गया है, होर्डिंग है मध्य वर्ग ने और ऊपरी वर्ग ने डिस्ट्रिक्ट में।
तो क्या सर्च सर्चिंग होती थी घरों में आके?
और उसके बाद जब मिनिस्ट्री ने उसको ऑब्जेक्ट किया, एक आप जो फजलुल हक ने कहा कि हमारे चावल की शॉर्टेज है बंगाल में, तब उस पूरी सरकार को अपदस्थ कर दिया गया। फोर्सफुली उसे रेजिग्नेशन लेटर अट्ठाईस से उनतीस मार्च को तैंतालीस को दे दी। जब अकाल की परिस्थिति भयावह होती जाए, तब उन्होंने एक अपनी सरकार बनाई मुस्लिम लीग की, गवर्नर ने, लोकल गवर्नर हर। और इस सरकार ने जो कि ब्यूरोक्रेसी या अंग्रेज सरकार की जो मंशा थी कि होर्डिंग को ही एक तरह से बना दिया जाए, जो मास्क है कि हेड होर्डिंग है, लोगों ने अपने घर में अनाज छुपा रखे हैं, उस अनाज को निकालो, और पूरी की पूरी कार्रवाई उसके पीछे चल गई। उससे ये भी हुआ कि जिनके पास थोड़ा बहुत अनाज था जिससे आसपास के गरीब खा सकते थे, वो अनाज भी निकल गया और वो सारा कलकत्ता अगर जो, और कलकत्ता को उन्होंने अनसील नहीं किया, कलकत्ता तक फ्री कर दिया। तो इस सारे उसके बाद फिर एक सर्कुलर आया कि जोनल, रीजनल, जैसे बिहार, उड़ीसा से वहाँ से चावल आए ना आए, फिर उसमें रोक लगा दी गई, बंगाल को आइसोलेट कर दिया गया, इंसुलेट कर दिया गया। और बाद में जो पिछले 10-15 सालों से जो पेपर्स निकले हैं, जो रहस्योद्घाटन हुआ है कि किस तरह से जब अमेरिकन्स ने एड देने की कोशिश की, किस तरह से चर्चिल गवर्नमेंट और चर्चिल ने उसको रोका, क्योंकि नहीं उस उन, उनका कहना था कि हम किसी हालत में जो वॉर का जो पूरा प्रिपरेशन चल रहा है उसमें ये बंगाल की परिस्थिति को नहीं लाना चाहते हैं, और इसलिए उन्होंने शिपिंग देने से मना कर दिया और किसी भी तरह अमेरिकन एड को बंगाल आने से रोका। उससे स्थिति की जो भयावहता थी वो निरंतर बढ़ती गई और यहाँ तक हुआ कि लोग मरे तो मरे, लेकिन जो थोड़ा बहुत खाना मिला और जो उल्टा पलटा उन्होंने खाना खाया, जो भी कंदमूल खाने लगे, उस उसके उसके कारण भी बहुत लोगों की जान गई। इस तरह से जो जान जान की जो पूरी जो मृत्यु की दर, मृत्यु जो हुए हैं उसके विषय पे बहुत बड़ा एक विवाद है।
जो अनुमान हाँ उस पर तो बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है, क्या एग्जैक्टली डेथ टोल था।
है तीस तीस लाख का जो तीस लाख का जो अंक है,
हाँ मतलब अलग अलग आंकड़े मिलते हैं, कोई बोलता है कि पंद्रह लाख, कोई बोलता है चालीस लाख।
सरकारी आंकड़े जो फेमिन इंक्वायरी कमेटी थी उन्होंने किया था एक वन पॉइंट आठ माने अठारह लाख लोग, और जो दूसरी जो धारणाएं आई हैं तीस लाख, तो अट्ठारह से तीस लाख तक का जो एक लंबा सफ़र है वो इस बीच हुआ है।
हाँ अठारह लाख।
कुछ लोग खाना नहीं खा के मरे, कुछ बहुत लोग खाना जो मिला वो खा के मरे।
और उस समय उस समय मेरे ख्याल से बंगाल की जो पूरा प्रोविंस था, जो यूनाइटेड बंगाल का पूरा पूरी आबादी शायद साठ लाख लोगों की थी, मतलब छः करोड़ लोगों की थी शायद, हाँ साठ लाख नहीं, हाँ बहुत बड़ा।
बहुत बड़ा, बहुत बड़ी क्षति है।
तो उसमें से भी काफ़ी बड़ा तबका की मृत्यु हुई थी उस पीरियड में। तो जो तस्वीरें हमको अभी भी मतलब हर एक ने देखी हैं, बहुत अच्छी तरह से वो डॉक्यूमेंटेड था वो पीरियड, तो अभी भी नए नए फोटोग्राफ्स देखने को मिलते हैं आपको, मतलब इंटरनेट पे तो देखने को मिलता ही है, लेकिन उसके अलावा बहुत अच्छा फोटोग्राफी का काम उस पर हुआ है। अच्छा, एक चीज़ जो समझना चाहेंगे, मैं उसको ज़्यादा समझ नहीं पाया हूँ, मैं जितना समझता हूँ बंगाल के अकाल की वजह से माइग्रेशन ट्रिगर हुआ था रूरल बंगाल से अर्बन एरियाज में, और फिर अर्बन बंगाल से वहाँ से बाहर उत्तर भारत में। अभी भी आप मतलब बिहार और उत्तर प्रदेश में आप किसी भी शहर में चले जाइए तो आपको बंगाल के लोग आपको मिलते हैं, और अगर आप थोड़ी बहुत पूछताछ करें तो उसमें से आपको बहुत हद तक मिलेगा कि इनके परिवार की मूवमेंट लगभग 1940 के दशक की आपको बैकग्राउंड मिलता है। तो ये क्यों हुआ था और इससे इसका बंगाल और बाहर के समाज पे क्या इम्पैक्ट हुआ?
देखिए, ये जो माइग्रेशन का जो ट्रेंड है, एक तो बयालीस के अंत तक, बयालीस जब सितंबर अक्टूबर तक लोग गांव से निकलने लगे, और आप देखेंगे गांव में खाना नहीं था, और इसका बहुत अच्छा चित्रण जो है आप अपूर्व संसार वगैरह जो फिल्में बनी है, बहुत ही विभूति भूषण बंदोपाध्याय, इन लोगों की जो माणिक बंदोपाध्याय, इन लोगों की जो कहानियां हैं उसमें बहुत अच्छा चित्रण है कि कैसे गांव से निकल रहे हैं।
जी। क्योंकि गांव में खाना नहीं था बिल्कुल। जी।
एक तो युद्ध की मारक क्षमता इतनी थी कि युद्ध के डर से भी बहुत लोग शहर से गांव जा रहे थे। इनफैक्ट जापानीज जापानीज बमों का जो आतंक था उस वो शहर में था और शहर से लोग गांव जा रहे थे, और अकाल ने फिर उसको रिवर्स कर दिया।
हम्म। वो तो शहर में था। हम्म।
वो गांव से जब खाना खत्म हो गया, नहीं मिलने लगा, तो वो शहर आने लगे।
लेकिन गांव के बारे में तो माना जाता है वो तो सेल्फ सफिशिएंट इकोनॉमी होती है, वहीं पे उगता है सब कुछ और वहीं से खाने को मिलता है।
नहीं, ये जो ये जो ये सच है, लेकिन ये जो वॉर इकोनॉमी है उसने बंगाल की इकोनॉमी के पूरी तरह से तहस नहस कर दिया।
मतलब नाइनटीन फोर्टीज़ में हिंदुस्तान के मतलब ज़्यादातर रूरल एरियाज़ के बारे में अभी भी माना जाता है कि कि कैश इकोनॉमी नहीं थी बहुत हद तक कई जगह।
ये बंगाल के बारे में भी नहीं, बंगाल के बारे में भी कहा जाता है, लेकिन जैसे सुगतो बोस का एक बहुत अच्छी थीसिस है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से उन्होंने की थी, उन्होंने 1930s को दिखाया है कि किस तरह से बंगाल की जो अर्थव्यवस्था थी, खासकर कृषि अर्थव्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था से जोड़ने के कारण जो हुआ कि 19 जब भी इंटरनेशनल स्लम्प स्लम्प हुआ है, बंगाल की अर्थ जो कृषि अर्थव्यवस्था है उसमें भी एक स्लम्प का माहौल देखा गया, जिससे हुआ क्या कि जो एक सिम्बायोटिक रिलेशन थी, ये उनका आर्गुमेंट है, मेरे ख्याल से कुछ हद तक सही बैठता है बाद के पीरियड में।
जी।
आपस की जो एक भागीदारी होती थी, सिम्बायोटिक रिलेशन होता था कि जमींदारों के पास अगर कुछ धन एक्स्ट्रा है तो आसपास के मजदूरों को मिल जाते थे। बयालीस सैंतालीस तक वो खत्म हो गया। कारण ये था, और भी खराब हालत थी, क्योंकि जापानीज वजह से मैंने कहा कि उसके आगमन के डर से, उनकी जापानीज आने के डर से कम्युनिकेशन और सारे जो चैनल से बंद हो गए और तूफान आया इस इलाकों में। और जो सबसे बड़ा जो पॉलिसी लेवल गल, गलती हुई है वो थी कि जो सरप्लस डिस्ट्रिक्ट होती थी बंगाल में, बंगाल में चावल हमेशा बाहर से आया है, बर्मा का चावल आता था, कुछ बर्मा से बंद हो गया।
तो बर्मा से आना बंद हो गया रंगून के फॉल के बाद।
और जो सरप्लस डिस्ट्रिक्ट थी, जैसे बोरिशाल जो सरप्लस डिस्ट्रिक्ट थी, खुलना वाज सरप्लस डिस्ट्रिक्ट, वहां का चावल भी अब कलकत्ता चला गया,
ये सब वो इलाका है जिसको ईस्ट बंगाल कहा जाता है, जो अब बांग्लादेश का हिस्सा है।
ईस्ट बंगाल कहा जाता है। हाँ, ये सरप्लस डिस्ट्रिक्ट जिसको आप कहते हैं कि बंगाल जो है उसके गांव में लोग हवा बदलने गांव जाते थे, अच्छा खाना पीना करने।
तो जी।
अब गांव का जो बेसिकली जो चावल है वो चला आया कलकत्ता में, चूंकि टू लेबर को सपोर्ट करने के लिए, वार प्रोडक्शन के लिए। तो ये कुल, और उसके बाद जो होर्डिंग का जो पूरा हुआ, होर्डिंग के चक्कर में जो गांव या छोटे कस्बों में जो छोटे मोटे जो जिसको बंगला में मध्यवर्गीय बोलते हैं, लेकिन उसको कैसे आप परिभाषित करें मुझे पता नहीं, लेकिन जो बंगाल का जो छोटा मोटा एक परि, परिवार होता था, जॉइंट फैमिली जैसे टूटने लगी इसके डर से, उसका जो जो भी जमा पूंजी थी वो भी निकल गई। तो धीरे धीरे माइग्रेशन शुरू हो गया मैसिव। और इसका बहुत अच्छा बाईशे श्रावण वगैरह जो फिल्में हैं, बहुत अच्छा चित्रण हुआ है।
हाँ।
और आपने सही कहा, आ, हुआ क्या कि सेंसरशिप, वॉर के कारण जो सेंसरशिप थी, और उसको अमर्त्य सेन और अदर बाहर बाद में लोगों ने देखा कि डेमोक्रेसी में लोग इतना ज़्यादा नहीं मरते हैं, क्यों क्योंकि अगर सेंसरशिप नहीं होती है तो लोगों को पता चलता है कि कुछ है, तो फिर सब लोग मिलके उसको कोशिश करते हैं निवारण करने का।
जी।
जब यहाँ पर पूरी सेंसरशिप लागू थी, किसी को पता नहीं चला। और मज़े की बात है, जो भी पैंडेमिक के समय मेरे ध्यान में आया कि पैंडेमिक में भी जब कोशिश थी कि कुछ चीज़ों को छिपाया जाए, डेथ के जो फिगर्स थे वो कुछ फोटोग्राफर्स ने उजागर कर दिए कि इस तरह से मास फ्यूनरल हो रहे हैं।
जी।
और बंगाल अकाल के समय भी यही हुआ कि जब कुछ फोटोग्राफ्स निकले, उस पीरियड के फोटोग्राफ लोग जब उसने भी उजागर किया, और तब जाके कुछ राहत की जो संस्थाएं हैं, राहत में विदेशों में जो राहत की संस्थाएं काम कर रही थी, उनको कुछ राहत मिली, वो फिर आगे का काम करने लगे।
आपने कुछ उस तरह की बात की जो मतलब मैं आपसे पूछना ही वाला था कि एक चैप्टर है अतीत का, Bengal Famine के पीरियड के पीरियड में हम लोग बात कर रहे हैं। बयालीस में शुरू होता है, चवालीस तक चलता रहता है, उसका भी स्पिल ओवर होता है और फाइनली जाके पार्टीशन के राइट्स में वो एक बहुत ही दर्दनाक पीरियड है, दस, आठ, दस साल का वहाँ पे देखने को मिलता है। उसके रिफ्लेक्शंस आप कंटेम्प्रेरी हिंदुस्तान में, आपने कोविड का जिक्र किया, मैं जब हिंदुस्तान का largest urban migration, urban to rural migration हम लोगों के आंख के सामने शुरू हुआ था लॉकडाउन डिक्लेयर होने के कुछ ही घंटों के अंदर, तब लगा था कि बंगाल के उस पीरियड की जो माइग्रेशन के बारे में बात हो तो लगा था कि उस पीरियड में शायद जितना हुआ था उससे कहीं ज़्यादा यहाँ देखने को मिला। भूख, गरीबी अभी भी हिंदुस्तान में उतनी ही रियलिटी है जितनी पहले थी, उसके फॉर्म्स अलग हो गए हैं, परिभाषित करने के तरीके बदल गए हों, तो कुछ आपको क्या-क्या पैरेलल्स नज़र आती हैं?
कुछ समानताएं हैं, कुछ विषमताएं हैं।
जी।
विषमताओं को अगर बात कर लिया जाए तो बंगाल के अकाल एक तरह से रीजनल था और पूरे देश से जो जो मदद मिली, जैसे कुछ चीज़ें नई तरह से परिभाषित हुई, जैसे पूरे पंजाब में भूखा है बंगाल, you know, ये पूरा एक आंदोलन की तरह चल पड़ा जिसने न, न केवल खाद्य और भोजन की सामग्रियों को प्रभावित किया बल्कि संस्कृति को प्रभावित किया। इप्टा बनी और जो सारी जो कल सांस्कृतिक संस्थाएं बनी, नाटक बने, भूखा है बंगाल भाई, भूखा है बंगाल। पैंडेमिक में ये इस तरह की कुछ नहीं हो पाई और रीजन, एक रीजन और एक स्टेट का दूसरे स्टेट के साथ उस तरह का, क्योंकि आज तो हम एक शहर का दूसरे शहर में आईपीएल में मैच देखते हैं लड़ते हुए, लेकिन उस पीरियड में ये लड़ाई नहीं थी। वो दूसरी जो थी, जो माइग्रेशन गांव से, ये गांव से रूरल आए, इस समय जो पैंडेमिक के समय हुआ, वो शहर से गांव जा रहे, उल्टी हुई कोई वहां पर कुछ मिल जाने के समय उसका
शहर से गांव जा रहे, सोशल सिक्योरिटी नेटवर्क्स वहाँ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं।
एग्जैक्टली। और आज के रेट में, आज की, आज के संदर्भ में मेरे ख्याल से अर्बन पॉवर्टी का जो एक जो दृश्य है वो मेरे अभी तक हमारे सामने उभर के ठीक से आया नहीं है कि किस एब्सोल्यूट टर्म्स में आप अर्बन पॉवर्टी किस तरह से हमें घायल करता है। और शायद बंगाल के फेमिन और पैंडेमिक की अगर तुलनात्मक अध्ययन कोई करे तो वो दिखेगा कि बहुत सारे छोटे शहरों में, जैसे राजस्थान का मुझे पता है, जो बंगाल के वहाँ कार्य कारीगर काम करते थे, अचानक लॉकडाउन के बाद वो बेसहारा हो गए, उस पर पत्थर पत्थर चलाने लगे लोग, क्योंकि उनके पास तो न घर था न द्वार थी और रेल लाइन बंद थी और वो जा भी नहीं पाते। मुझे याद है किसी ने कहा कि वो अजमेर में शायद दस दिन खाना मिला उनको खाने को। तो उस तरह से कंप्लीट ये बंगाल उस पीरियड की बात नहीं थी, वो अभी भी एक दूसरा संदर्भ था भारत का। तो भारत के अर्थनीति, सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश में बहुत भारी बदलाव हुआ है।
आप चूँकि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में मीडिया स्टडीज़ के डिपार्टमेंट के साथ जुड़े हुए हैं तो एक मीडिया रिलेटेड सवाल कंपैरिजन का। ज़ाहिर सी बात है कि 1940 के दशक में हिंदुस्तान में मीडिया का जो स्केल था वो बिल्कुल अलग था, लेकिन था तब भी, अखबारें थी। तब की मीडिया कवरेज, तब की इंटरनेशनल कवरेज और आज के युग में पैंडेमिक के समय मीडिया कवरेज, उसको अगर हम कंपेयर करें, इसके साथ साथ जिस तरह के मीडिया के रिस्ट्रिक्शंस उस समय ब्रिटिश सरकार द्वारा थी, आपने जैसे सेंसरशिप की बात की, तो सेंसरशिप एक दूसरे फॉर्म में हिंदुस्तान में आज एग्जिस्ट करता है, एक पैंडेमिक के पीरियड में शायद और ज़्यादा कर रहा था। तो आपको क्या सिमिलैरिटीज और क्या डिसिमिलैरिटीज देखने को मिली?
दो चीज़ें हैं, चूँकि मैं साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद पढ़ाता भी हूँ तो वहाँ पर कोई कोताही नहीं बरतता हूँ।
जी।
तो ये साम्राज्यवादी शासन था और आज हमारा अपना शासन है। तो एक बड़ी विषय, मैंने अगर विषमता देखें तो ये है।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी दुर्भावना ये रही और दुर्घटना भी कह सकते हैं आप कि इस अगर बंगाल के अकाल को किसी एक संवाद संवाद माध्यम या संवाद पत्र या न्यूज़पेपर कह लें आप, जिसने पूरी तरह से उछाला और जिसने सारी सारी जंजीरें तोड़ के उसको प्रकाशित किया, और शायद यही न्यूज़पेपर था जिसने बंगाल के अकाल को सबसे अच्छी तरह से ऑफिशियल्स के सामने इंटरनेशनल फोरम में और इवन पब्लिक फोरम में रहा, वो थी एक बार की उस संग वो न्यूज़पेपर जो कि हमेशा जानी जाती थी pro government, not only pro government, वो गवर्नमेंट का ही ऑर्गन माना जाता था, द स्टेट्समैन. स्टेट्समैन के एडिटर स्टीफेंस, ब्रिटिश ओन थी, ब्रिटिश एडिटर थी, वो 1950-60 तक माना जाता था कि अंग्रेजों का ही अखबार है, उन्नीस अभी आज़ादी के बाद भी, लेकिन उसी स्टेट्समैन ने
वो तो ब्रिटिश ओन्ड थी। आप आज़ादी के बाद की बात कर रहे हैं। हम जब पत्रकारिता में आए, जब मैं स्टेट्समैन में लिखा करता था तो वहाँ के एडिटर्स बोलते थे, do you know that this was the last British paper of India.
British और उसी स्टेट्समैन में, और खासकर उसके एडिटर स्टीफेंस ने, स्टीफेंस, उन्होंने सबसे ज़्यादा उसको उजागर किया था। तो ये एक एक तरह से क्या व्यतिक्रम बोल सकते हैं। आज ऐसा कोई माध्यम नहीं दिखा जो पैंडेमिक के समय जो स्टैब्लिश न्यूज़पेपर उस तरह से।
पैंडेमिक के समय,
इसीलिए मैंने कहा न्यू मीडिया में तो उस
लेकिन न्यू मीडिया में बहुत देखने को मिला, मतलब चाहे वो न्यूज़ क्लिक जैसे फोरम हो या बाकी और इंटरनेट ड्रिवन जो मीडिया।
जो नए जो मीडिया आए हैं, और वही मैं कहता हूँ विषमता यह है कि उस पीरियड में भी, और समता यह है उस पीरियड में भी आ, जो पैरेलल या दूसरे माध्यम थे, प्रचार के माध्यम हो या संवाद के माध्यम हो, जैसे कलाकार हो या फोटोग्राफर हो और जो नाटक कर रहे थे, उन्होंने उस चीज़ को, जो ह्यूमन ट्रेजेडी को जिस तरह से अकाल के समय पेश किया, आई थिंक उससे एक धारणा बनी है, उससे एक ट्रेडिशन बनी है इंडिया में, जैसे किसी भी त्रासदी का केवल एक फॉर्मल मीडियम नहीं होता है, उसके जो दूसरे पहलू हैं उसको कैसे उजागर किया जाए। और यही कारण है कि भारतीय सिनेमा जैसे सिनेमा को जिस तरह से अकाल ने या पार्टीशन ने, जो त्रासदियों ने जो दिया है, शायद वही हिंदी फिल्म या इंडियन सिनेमा की एक तरह से सोल है, आत्मा है।
जी।
और उस त्रासदी से जैसे आप उसको अलग करते हैं, वो इंडियन सिनेमा का सोल भी मरने लगता है। और यही कारण है कि आज जैसे पैंडेमिक पे अभी तक एक भी फिल्में नहीं बनी है, लेकिन बंगाल के अकाल पर न केवल फिल्में बनी, हाँ डॉक्यूमेंट्री, लेकिन जो फिल्म का जो लार्ज माध्यम है अभी तक आपके सामने कुछ आया नहीं है।
जी। कुछ डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स बनी हैं। हाँ, लेकिन लेकिन
जबकि त्रासदी जो है ये विशाल त्रासदी थी, अर्बन त्रासदी, और जबकि एक अर्बन ऑडियंस होता है बहुत बड़ा, लेकिन उसके सामने अभी तक ये त्रासदी सामने नहीं आई है।
तो तो आपसे एक आखिरी सवाल, हम लोग पैंडेमिक के बारे में बहुत बात करें क्योंकि हमारा रिसेंट history का एक हिस्सा है, हम लोगों के जनरेशन और जो जो इस पूरे पीरियड में जो नौजवान थे वो उनके लिए सारी ज़िंदगी का एक लिविंग एक्सपीरियंस रहेगा। लेकिन आज के युग में किसी को बहुत कम लोग मिलेंगे उस जनरेशन के जो 1940s के पीरियड में जीवित थे, जिनको अभी भी लिविंग मेमोरीज हैं। तो उस पीरियड के मेमोरीज को दोबारा से जानने की ज़रूरत क्यों है आज के युग में?
देखिए, इतिहास तो चरैवती है, वो चलती रहेगी और उसमें पुराने जितने संस्मरण आए, लेकिन पुराने संस्मरणों में बहुत कुछ फेक संस्मरण भी होते हैं और वही इतिहासकार की ज़रूरत पड़ती है, अच्छे इतिहासकार की, ट्रेंड हिस्टोरियन की, जो फेक मेमोरीज और रियल मेमोरीज को अलग करके
जी। हम्म। जी। फेक history का तो फेक history का तो मतलब आजकल दौर चला हुआ है, जो जो विनायक सावरकर को महान राष्ट्रवादी नेता भी बताते हैं।
तो फेक मेमोरी फिर फेक history भी तैयार कर देगी। एग्जैक्टली। तो इसलिए उस पीरियड के संस्मरण के साथ साथ उस पीरियड की history, क्योंकि विवाद उसी पे है, दोनों को साथ ले जाने की ज़रूरत है। और शायद वहीं पर हम इतिहासकारों की ज़रूरत पड़ती है कि वो, क्योंकि गांव से जो पलायन हुआ लोगों का, वो शहर में गुजर गए, तो उनके जो डेड बॉडी जो पड़ी थी सड़क पे, उसका भी एक इतिहास था, वो गांव में रह गया।
जी।
और इसी कारण से सत्यजीत रे वगैरह की जो गांव की फिल्में हैं, जो गांव का दृश्यार्पण, वो हम बहुत मायने में हमें एक संस्मरण रखा रखा संस्मरण देता है। इसलिए साहित्य और इतिहास मेरे ख्याल से साथ साथ जाए, आपस में मिल के जाए, तब शायद वो जो मेमोरीज है हमारे पास रह पाएंगी।
बहुत बड़ी बात है कि साहित्य और मतलब इतिहास साथ साथ जाए, लेकिन ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी, इसका कारण मैं जानना चाहूँगा कि ठीक है, Bengal Famine के समय हम लोग सब मानते हैं कि बहुत कुछ उस पीरियड में जो हुआ जो डॉक्यूमेंटेड नहीं रहा, लेकिन ये तो हम लोगों की कलेक्टिव फेलियर है कि कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के पीरियड में इतना कुछ हुआ और सब मॉडर्न टूल्स होने के बावजूद अनडॉक्यूमेंटेड रह गया।
इसमें संवादहीनता और संवेदनहीनता दोनों दोनों की कमी है।
शीलता की कमी।
हाँ। एक तो संवाद अब आपस में ही होने लगे हैं और इससे बृहद समाज के साथ शायद संवेद संवाद की जो एक नियति है वो शायद सीमित होती चली गई है। और चूंकि पैंडेमिक के समय हर इंसान अपने आप को एक तरह से विक्टिम मान रहा था और पॉसिबल विक्टिम मान रहा था, वो संवाद से भी अपने आप को काटता चला गया। खैर वहाँ पर मेरे ख्याल से एक जनमानस की अपनी कमी है।
जी।
और दूसरा संवेदनशीलता या हीनता कहें, अकाल के समय लोगों ने अभी जैसे जो क्लास वार की बात करते हैं, क्लास पोजीशन की बात करते हैं, उन्होंने लिखा है कि अपर क्लास अच्छा खाता पीता रहा लेकिन उस पर तो कुछ हुआ नहीं। मेरा कहना है कि लेकिन उसी उसी क्लास से लोग निकल के से चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस बनी, फिलैंथ्रोपी। अच्छा, अंग्रेजों ने किसी को फिलैंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशन बनाने भी नहीं दिए थे, ठीक है, उसके बावजूद लोगों ने कोशिश की बहुत तरह के काम करने की, चावल के बहुत इनिशिएटिव हुए।
बनाने के लिए नहीं दिया था। हाँ हाँ। तो बहुत इनिशिएटिव्स हुए उस समय।
पैंडेमिक के समय पता नहीं क्यों ये अर्बन जो एक बड़ा एक समुदाय है उसने अपने आप को उससे दूर कर लिया। और शायद भारतीय संस्-, अगर संस्कृति की बात हो तो सबसे बड़ी त्रासदी आज के, आज के समय यही है कि एक तरह से पैंडेमिक ने हमें एक दर्पण दिया है संवेदनहीनता को दिखाने का कि ये संवेदनहीनता का की पराकाष्ठा अगर हो सकती है एक त्रासदी के समय तो शायद ये है।
राकेश जी बहुत बहुत धन्यवाद। आपने मतलब हमको मतलब एक तरह से पूरी चेतावनी के साथ मतलब दिखाया कि कहाँ नाइनटीन फोर्टीज़ में जहाँ एक प्रोविंस और दूसरे प्रोविंस में कम्युनिकेशन वर्चुअली ना होने के बावजूद भूखा है बंगाल एक तरह से एक मेजर कंसर्न बन के निकला, लेकिन आज के युग में पैंडेमिक के पीरियड में टोटल इनसेंसिटिविटी के साथ ज़्यादातर हिंदुस्तानियों ने वो पीरियड को बताया, बचाया, बिताया और सिर्फ अपनी ही सोचते रहे कि किस तरह से हम सरवाइव करें, दूसरों के बारे में नहीं सरवाइव करें। आ, हम लोग बात तो कर रहे थे द ग्रेट Bengal Famine के बारे में, लेकिन आपने जिस तरह से उसको कॉन्टेक्चुअलाइज किया और आज के हिंदुस्तान में उसकी रेलेवेंस और उसको जानना क्यों समझाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थी हमारी 1940s की बंगाल के बारे में जब अकाल पड़ा था। आज के हिंदुस्तान में एग्जैक्टली उस किस्म का अकाल नहीं है, लेकिन अलग किस्म के अकाल हैं। आपको बस अपने चारों ओर देखना पड़ेगा उनको ढूंढने के लिए और अपनी सेंसिटिविटी को दोबारा से हम लोगों को फिर से रीडिस्कवर करने की बहुत बहुत ज़रूरत है। धन्यवाद।